तो जैसा कि आपको पता ही कि वर्लो का फाइनल ही और आपकी जानकार ही के लिए कर आपको पता हो फाइनल्स्ट हुआ है तो अभी के टाइम पें स्टाग्राम उसे बीडियो पर इस वाले गा रहा हूं तो साथ ही हो वीडियो को आपने अगर अभी तेक लाइक नहीं किया तो जल्दे से लाइक कर दिजेगा और चैनल पर नहीं को सबस्क्राइब कर लिजेगा बाकि चलिए मोबाल की स्किन क्यों लेकर चलता हूं दर आपको step by step सिखाता हूं किस तरह से आप पर इस पक करेंगे आपके सामने कुछ इस पकार का इंटरफेस आएंगे यानि फर्स्ट पेज इस पकार से ओपन होके आएगा यहां पर साथ हूं आप यहां पर देखिए image creator from Microsoft Bing तो आपको दोस्तों इस पर क्लिक करना है जब साथ हूं आप यहां पर क्लिक करते हैं कुछ इस पकार से आपके सामने option आएंगे सबसे पहले तो दोस्तों आपको यहां पर अपना जो account है उसको आपको यहां पर create करना पड़ेगा उसके लिए साथ हूं आपको इस वाले three dots पे क्लिक करना पड़ेगा यहां पर आप देखे sign in वाला option दिकरा होगा आपको इस पर क्लिक करना है जब करने के बाद साथ हूं आपको यहां पर next option पे क्लिक करना पड़ेगा अब साथ हूं आपको यहां पर password डालना है तो गैस मेरा यहां पर क्या किया है मैंने यहां पर अपना जो देखिए email code to send इसमें मेरा जो लिखा हूआ mail ID तो में इस पर यहां पर क्लिक करता हूँ जब साथ हूं मैं जोकिस पकार से मिल डी है उस पर यहां पर एक code वेझेगा तोлом करने के बाद दोस्तों यहां पर 2022 कोड कर लूँगा तो मैं कायो यहां पर filt कर लो पेस्ट मैं यहाँ पर कर दूँगा ठीक है पेस्ट करने के बाद साथ हूँ अब आपको यहाँ पर साइन इन वहले option पर क्लिक करना पड़ेगा जब साथ हूँ आप यहाँ पर क्लिक करते हैं कुछ इस पकार के आपके सामने option आएंगे सो एगेन आप यहाँ पर next वहले option पर क्लिक कर दीजेगा इस तरह से आपको यहाँ पर अपना जो account है आपको यहाँ पर create कर देना पड़ेगा अब मैं यहाँ पर 3D पर क्लिक करके आपको अगर दिखाओं तो देखें मेरा mail ID यहाँ पर दिख रहा है साथ ही मेरा photo भी आपको यहाँ पर दिखने को मिल रहा है मतलब जो मेरा Gmail ID यहाँ पर successfully create हो चुका है अब दोस्तों आपको यहाँ पर जो भी photo चाहिए ओ आपको यहाँ पर type करके लिखना होगा तो मैं क्या करता हूँ इसको ले जाके सीधा में इहाँ पर कर देता हूं पेस्ट अब तो देखें मैं मैं यहाँ पर क्या लिख्या है यह यंग बॉइ अगर आप लड़की हो तो आप यहाँ पर लिखेंगा देखें मैं इंडिया से हूं तो मैं यहाँ पर इंडिया लिख्या है आप जिस भी country से मेरे वीडियो को देख रहें ओ country का नाम आप यहाँ पर लिखेंगा उसके नमबर मैंने यहां पर लिखा है तो एंड वाचिंग मैच ओन टीबी तो देखे कुछ इस पकार से मैंने यहां पर लिखा है आप चाहिए तो इसको आप यहां पर नाम बस चेंज कर देना है उसके बाद साथ हूं आपको यहां पर क्रिएट के ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा जब साथ हूं आप यहां पर क्रिएटिंग क्लिक करोगे कुछ इस पकार से एक होने में थोड़ा टाइम लेगा यहां पर आप नीचे में देखिए यह इमेज हैस्ट विंग विंग क्रिएट वाई यहां के माई दम से सारा है तो देखें मेरा जो चीज यहां पर कुछ इस प्रकार से आ चुका है और यह मेरा सही से नहीं कर पाया देखिए मैं लोंडा लिखा और यहां पर क्या दिखा लिंडा दिख रहा है ठीक है तो आपको मैं और भी ऑप्शन में यहां पर दिखता हूं जो भी आपको अच्छा अच्छा लगता है उसको अच्छा लग रहा है तो यह वाला मैं यहां पर रखने वाला हूं कि यह वाला तो इसको दोस्तों में यहां पर कर लूँगा अभी स्लेक्ट जैसे दोस्तों में यहां पर स्लेट करता हूं तो कुछ इस पकार से जो मेरा फोटो वाले ओप्सन में जाके मेरा जो फोटो है उसको में आप शेट कर लूँगा तो देखिए जो फोटो है मेरा यहां पर टाम लाइन में आ चुका है अब रेशियो वाले आप्सन पर जाके आपको 9-16 एक्सपेक्ट रेशियो को आपको शेट करना पड़ेगा करने के बाद साथ हैं अब आपको यहां पर क्लिक करना है अब दोस्तो आपको मेरे डिस्क्रिप्सन में हैाप इक वीडियो प्रवाइड कर दूं अबको इस वाले विडियो को आपको इहां पर लोड करके इस पकार सी होगा तीपी के उपर यहां पर आप देखिए मैं जैसा आपको दिखा रहा हूँ same to same आप यहाँ पर खीजेगा तो अगर आपको adjust करने में अधिक्कत हो रहा है तो आप crop option में जाके इसको आप यहाँ पर crop भी कर सकते हो तो मैं इसको कुछ इस तरह से इसको यहाँ पर मैं crop कर देता हूँ crop करने के बाद ok press में यहाँ पर करऊंगा अब यह जो tba उसको ऊपर में ही हाँ पर कुछ इस तरह से adjust परेले में कर लेता हूँ जैसा कि साथ ही हूँ आप में यहाँ पर देखे तो जो TV उसके उपर में यहाँ पर ओवरलेप कर लिया है अब साथ ही हूँ आपको अपनी फोटो पर क्लिक करना होगा अपनी photo का दोस्तों आपको यहाँ पर copy पर click करके एक copy आप यहाँ पर कर लिजेगा उसी वाले फाइल को अभी आपको यहाँ पर नीचे में overlay बाला option दिखराओ का cross बाला इस पर click करके नीचे वाले layer पर आपको लाना है लाने के बाद दोस्तो अब आप में यहाँ पर cutout वाले option पर आप यहाँ पर चले जिएगा जाने के बाद दोस्तो आपको यहाँ पर cutout के option पर क्लिक करके remove background के option को आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद साथ ही हूँ अब दोस्तों अगर मैं आपने वीडियो को प्लिकर करके आपको दिखाऊंगा तो कुछ इस परकार से मेरा वीडियो आपको यहाँ पर देखने का मिलेगा देख सकते हो तो दोस्तों इस तरह साब बहुत ही आसान से step को follow करके आप इस परकार आप डाल सकते हैं या फिर ब्लर में जाके आपको यहां पर आपका जो background है इसको आपको इस तरह से आप यहां blur कर लिजेगा देखिए blur background कितना मस ने याप आपको लग रहा है देखने में और वीडियो का save करने के लिए साथ हैं आपका वीडियो यहां पर save हो जाएगा